वेलकम बैक दोस्तों, Saggy3dm में फिर से एक बार आपका स्वागत है। और आज जो मैंने जहाँ पे मैंने पॉज किया था, जहाँ पे मैंने रोका था, वहीं से कंटिन्यू करूँगा। लेकिन मुझे एक क्यूरी आई हुई है, ये केदार शर्मा से आई हुई है और ये मेरे नोन भी है और ये मेरे सब्सक्राइबर भी है, तो इनकी एक क्यूरी है। सो इंटरेस्टिंग क्यूरी, इसलिए इनके मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। सो इनका ये था, मतलब इनके दो क्यूरीज है। एक तो ये मैकेनिज्म बनाना है स्प्रिंग का, तो ये भी हम लोग देखेंगे कि कैसे स्प्रिंग वगैरह कैसे सेट करते हैं। और ये एक है जो नेकलेस है, तो दोस्तों इस नेकलेस के बारे में इन्होंने पूछा हुआ है और इन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को मैंने डाला हुआ है। और इससे पहले भी काफ़ी सारे काफ़ी सारे मेल्स आए हुए हैं, सो हम लोग उसको भी देखेंगे दोस्तों। अ, लेकिन ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है और ये, अ, बताने लायक भी है, तो मैंने इसको चूज़ किया हुआ है। तो, अ, दोस्तों देखते हैं कि इन्होंने ये कहा हुआ है कि जहाँ तीन प्रॉन्ग्स लगते हैं तो ये जो मैकेनिज्म है ये क्या होता है और किस तरीके से होता है। तो मैं इसको, अ, अच्छे से आपको बताऊंगा और आपको समझाऊंगा और क्यों होता है, ऐसा क्यों है, ये भी मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप इसको अच्छे से समझ पाओ और सारी चीज़ें हो पाए। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं, हम लोग स्क्रैच से स्टार्ट करते हैं। अ, मैं एक ही कॉलेट लूँगा, पूरा एक ही कॉलेट लूँगा और एक ही कॉलेट से बनाऊंगा। आप अलग-अलग साइजेस के कॉलेट्स भी बना सकते हो, कोई इशू नहीं है। सो जैसे कि मैं मैट्रिक्स ओपन करता हूँ और हम लोग एक जेम्स लेते हैं, जेम लेते हैं एक, समझ लीजिए मैं एक फोर एम एम का जेम ले लेता हूँ। ओके दोस्तों, और इसका अपन एक कॉलेट बना लेते हैं। ठीक है, लेकिन इस कॉलेट को हम लोग ऐसे नहीं बनाएंगे, हम हमारे तरीके से बनाते हैं, क्योंकि मैं रेडीमेड पे ज़्यादा भरोसा नहीं रखता हूँ। और जेम्स में गया, मैंने आउटलाइन ले ली इसकी, ठीक है। ओके दोस्तों, और मैं पॉइंट एट का अंदर ऑफसेट मार के और थोड़ा सा नीचे और एक्सट्रूड करता हूँ, डोंट सेंड, एक्सट्रूड करता हूँ। मुझे इससे थोड़ा सा नीचे लेना पड़ेगा, मतलब यह आ रहा है हमारा 1.6, तो मैं 2 एम एम तक, सॉरी माइनस टू, ठीक है, ये मैंने कर लिया यहाँ पर। ओके, आ, इसको मैंने सॉलिड नहीं दिया, तो सॉलिड यस करता हूँ मैं, और सॉलिड यस करने के बाद में हाइड। अब इसके प्रॉन्ग्स बनाते हैं हम लोग, तो प्रॉन्ग्स हम लोग बनाते हैं इसके पॉइंट एट एम एम के, ठीक है, और थोड़ा सा बाहर एरे मारता हूँ तीन का, ठीक है। अब इसको रोटेट करता हूँ 180 डिग्री, मतलब इस तरीके से, ठीक है। एरे मार लिया मैंने तीन का, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा करता हूँ दोस्तों, मैं क्या करता हूँ इसको एक एम एम का बनाता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा इजी रहेगा इसको समझने के लिए। और एक्सट्रूड करता हूँ इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों अभी आप यहाँ पर शेडेड करके दिखा देता हूँ मैं आपको, आप देख सकते हो यहाँ पर हम लोगों ने ये चीज़ बना दी है। अब इसके अंदर जो गैलरी हमें देनी पड़ेगी, सो सबसे पहले तो नेकलेस की लेंथ क्या होती है, तो समझ लीजिए मैं 18 इंच का नेकलेस बनाता हूँ। 18 इंच का मतलब होता है, मैं कैलकुलेट करता हूँ, आपको पता ही है 25.4 एक इंच होता है, मल्टीप्लाई करता हूँ मैं 18 इंच से, तो 457 mm में हो गया है, ठीक है। 25.4 mm is equal to one inch, तो उस तरीके से मैंने साढ़े चार सौ या चार सौ सत्तावन या four hundred and fifty seven M M हो जाता है। तो मैं एक सर्कल बनाता हूँ, ज़ीरो इंटर, एंड यहाँ पर सरकमफ्रेंस देना है हमें, ठीक है। यहाँ पे ऊपर जो बार है यहाँ पे सरकमफ्रेंस देना है और 457 देता हूँ मैं, ठीक है। अब देखिए ये बन गया है, ठीक है, 457, ठीक है। अब मैं होल जो है वो पूरा का पूरा मैं कवर करने की कोशिश करूँगा। तो मैं क्या करता हूँ, ज़ीरो इंटर 457 की एक लाइन मैंने बना दी लेंथ, ठीक है, देख लीजिए, ठीक है। अब ये इतना इस लेंथ पे होगा। सो दोस्तों अभी हमें ये इस तरीके से हमें ड्रॉ करना पड़ेगा। तो बैक टू द हमारे इस पे चलते हैं क्यूरी के ऊपर, तो अपन देखेंगे, देखिए थोड़ा सा परफेक्ट ट्रायंगल नहीं है, आप देख सकते हो, ठीक है। ये थोड़ा दो ऊपर है, एक नीचे है, राइट। तो यही हमें आ, समझना है इसके अंदर। तो देखिए अगर हम लोग ऐसा रखेंगे तो एक दूसरे को ये टच हो जाएँगे। सो हमें क्या करना है, इस प्रॉन्ग को थोड़ा सा मैं इस साइड रोटेट करता हूँ, इसको मिरर करता हूँ, ठीक है, और इसको कॉपी करता हूँ मैं इस जगह पे, ठीक है। तो इस तरीके से ये होगा। थोड़ा सा और कर लेते हैं, ठीक है। इसे स्टोन नहीं गिरेगा दोस्तों, डोंट वरी। और जब हम लोग इसको इसके ऊपर फ्लो करेंगे, आप देख सकते हो इसके ऊपर जब हम लोग फ्लो करेंगे तो जैसे ये इस तरीके से इस डायरेक्शन में रहेगा, इस डायरेक्शन में जाएगा, इस तरीके से धीरे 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 इस तरीके से जाएगा, नेकलेस जब बनेगा। सो इसके लिए ये चीज़ दी हुई है, ठीक है। अब हम आते हैं इस डायमंड के ऊपर। तो हमें जो डायमंड का देना है ऊपर से मिनिमम, मिनिमम मैं कह रहा हूँ मिनिमम वन एम एम, कम से कम एक एम एम होना चाहिए, नीचे पॉइंट एट मिनिमम होना ही चाहिए, ठीक है। सो बीच में जो गैप है वो मिनिमम पॉइंट एट एम एम। तो मैं आपको यहाँ पे टेक्स्ट में लिख के बता देता हूँ मैं। अप साइड का जो है वन एम एम मिनिमम, मिडल जो है zero point eight M M minimum, और जो बॉटम है वो zero point eight M M minimum, ठीक है। तो आप ये समझ गए, नहीं समझे सो कोई बात नहीं, मैं अभी आपको बना के दिखाऊंगा, आप समझ जाओगे, ठीक है। ये मिनिमम क्या है, आ, मतलब आ, कम से कम ये, ये चाहिए होगा, इससे प्लस रखो कोई इशू नहीं है, लेकिन इससे कम नहीं चलेगा। सो वन एम एम बेसिकली क्या है कि दोस्तों एक मैं कॉपी करता हूँ इसको और मैं सेंटर ऑफ कर देते हैं, एंड आई ऑन और प्रोजेक्ट ऑन करके रखते हैं यहाँ पे, ठीक है, वन एम एम, ठीक है, और पॉइंट एट एम एम, ठीक है। आप देख रहे हो ये ऊपर का जो एक गैलरी है ऊपर के नीचे की, और इसके बीच का जो डिस्टेंस है वो मिडल वाला है पॉइंट एट एम एम। तो मैं इसको क्या करता हूँ, वहाँ से मैच करता हूँ, मैं बेसिकली इससे थोड़ा सा मैच करता हूँ और नीचे मूव करता हूँ पॉइंट एट एम एम। तो ये गैप परफेक्टली पॉइंट एट एम एम का बच गया है। इसको मैं स्केल वन डी करके इनसे मैच कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा कॉलेट है, इसकी हाइट ये डिफाइन हो चुकी है, आप समझ गए। वन एम एम ऊपर, पॉइंट एट बीच में और पॉइंट एट का बीच लास्ट में चाहिए ही होगा, ठीक है। अब हम सेम कॉलेट इसी को भी कॉपी करेंगे, सिलेक्ट कर्व्स, ये कर्व्स हाइड कर देते हैं, ग्रुप एंड हाइड, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, इसके अंदर कॉपी करेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब हमें एक लिंकिंग ऐसे बनानी है जो इस तरफ से जाए। तो दोस्तों हम लोग मिडल में क्यों नहीं बना रहे? तो दोस्तों एक चीज़ समझाना चाहूँगा कि ये जो नेकलेस है जो मैं इसके अंदर दिखाना चाह रहा हूँ आपको, इसके अंदर देखिए जब भी ये जो नेकलेस बनेगा तो देख रहे हो आप, ये इस जगह से बेंड होगा, मतलब ये बाहर का आउटसाइड में जो रहेगा ये इस तरीके से, मतलब ये इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, मतलब ये जो पोर्शन है वो कॉमन रहेगा, एक दूसरे से टच रहेगा और ये फैलेगा। सो लिंकिंग हमेशा यहाँ होनी चाहिए। अगर मैं बीच में देता हूँ तो यहाँ से वो जो लिंकिंग है वो विजिबल होगी और वो अच्छा नहीं लगेगा। मतलब जो जहाँ पे आप डायमंड का नेकलेस बना रहे हो, वो डायमंड का नेकलेस बनाने के बाद में आ, आपको मेटल जो है वो दिखता रहेगा और वो बहुत ऑकवर्ड लगेगा। मैकेनिज्म हमेशा ऐसा होना चाहिए जो कभी भी दिखना नहीं चाहिए। कोशिश तो यही करनी चाहिए कि वो ना दिखे। सो इसी तरीके को हम लोगों को अवॉइड करना है, इसलिए देख रहे हो आप यहाँ से ये इस तरीके से लिया हुआ है। सो दोस्तों चलिए उसी को बनाते हैं हम लोग अभी, ठीक है। अभी आप ये समझ गए होंगे, अगर आपको किसी को पैरामीटर चाहिए होंगे तो आप ये नोट कर लीजिए अभी के अभी, ठीक है। और अब हम लोग इसका मैकेनिज्म बनाते हैं। सो दोस्तों क्या करते हैं, यहाँ पर फोर व्यू करता हूँ, ठीक है, डिस्ट्रैक्ट हो गया था। आ, एक पट्टी बनाऊंगा मैं, ठीक है। इसकी हाइट कितनी है, one M M, right, sorry point eight M M, तो ये मैं पॉइंट एट एम एम का ही बना रहा हूँ मैं, ठीक है। और इसकी विड्थ जो है वो भी पॉइंट एट एम एम ले लीजिए, ठीक है। और इसको एक्सट्रूड कर लीजिए, ठीक है। ये इस तरीके से रहेगा, ठीक है। अब मैं डायमंड्स को मैं हाइड करता हूँ, स्टोन्स को, और ये जो पट्टी है ये बीचों बीच इसके है परफेक्टली सेट है, ठीक है। अब इसका फ़ायदा क्या है तो आपको बता देता हूँ मैं। ये यहाँ पे फिक्स होगी, इसके अंदर यहाँ पर ये फिक्स होगी, ठीक है, इसके अंदर ये फिक्स होगी ऑटोमेटिकली, मतलब ये पार्ट इस तरीके से रहेगा दोस्तों। एक सेकेंड मैं इसको ग्रुप करता हूँ, ये पार्ट रहेगा दोस्तों, इस तरीके से रहेगा, ठीक है। इसके अंदर ये फिक्स रहेगी, ये फिक्स एक ही रहेगा पार्ट है, ठीक है। और ये इसके अंदर जाएगा ऐसा। और जो फाइलर है, जो मतलब ये सब जुड़ेगा, जब फाइनल पीस आएगा या कास्टिंग का पीस आएगा, तो ये अलग-अलग पीसेस रहेंगे इस तरीके से। और ये यहाँ से ज्वाइन करेगा, अंदर डालेगा। और इसके अंदर अभी बाकी है काम, वो मैं बताऊंगा। इसके अंदर यहाँ पर हमें एक पार्ट देना पड़ेगा, मतलब आपको ये जो है ये मैं बेंड करके दिखाता हूँ आपको मैं, ये इस तरीके से बेंड होके, ठीक है, ये इस तरीके से पार्ट अंदर अंदर थोड़ा सा मैं आपको रफली दिखा रहा हूँ दोस्तों, तो आप ये मत कहना कि बाहर दिख रहा है अंदर दिख रहा है। सो इस तरीके से ये सेट हो जाएगा ये, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ये जो है ये पोर्शन यहाँ पर मुझे एक डायमंड लगाने के बाद ये बहुत कम दिखेगा, ये देखिए, ठीक है। और ये इसी में अटक के, मतलब इसके अंदर अटकेगा और इसके अंदर ही रहेगा। सो ये मैं आपको रफली करके दिखाया हूँ, मैं इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि मतलब इस तरीके से होगा, थोड़ा सा अच्छे तरीके से होगा ये, लेकिन मैंने सब जस्ट रफली दिखाया है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इसके बीच में यहाँ पर एक हमें पार्ट देना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है। ये बीचों बीच यहाँ पर लूँगा, यहाँ पर एक मैं पाइप दूंगा, ठीक है, पॉइंट एट एम एम का, ये देखिए ये इस तरीके से रहेगा। यहाँ पर इसको थोड़ा सा इधर लेंगे हम लोग, ठीक है। और ये जो है इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ, ठीक है, इसके बाहर नहीं आए, एक्सट्रूड करूँगा एक साइड में, ये देखिए, ठीक है, ये इस तरीके से यहाँ पर लगेगा ये पाइप। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए इजीली, देख रहे हो आप, इस तरीके से। और इन दोनों, ये जो दो प्रॉन्ग्स है, ये जो दो प्रॉन्ग्स है, ये होंगे कट, ठीक है। तो ये दोनों मतलब ये सारे ही कट होंगे बेसिकली ऊपर के। तो मैं इसको क्या करता हूँ, कट करता हूँ यहाँ से, ठीक है। और इसको मैं बुलियन डिफरेंस कर देता हूँ मैं, ये देखिए, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से ये कट हो जाएंगे। और जब ये इसके अंदर से मुड़ के आएगा, मतलब बेंड होके आएगा, सो इसके अंदर से मैं अभी जस्ट आपको रफली फिर से दिखा देता हूँ मैं, मैं आपको अच्छी तरीके से दिखाता हूँ दोस्तों, क्या कि आप कंफ्यूज ना हो। वायर फ्रेम में गया मैं, देन लेंथ फाइव पॉइंट मतलब सिक्स एम एम है, फ्लो। ठीक है, पॉइंट एट के बदले में पॉइंट सेवन कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब ये देखिए, अब देख सकते हो यहाँ पर इस तरीके से ये सोल्डर हो जाएगा। सो होगा क्या कि ये पार्ट इसके साथ फिक्स है, ठीक है। इसका सेंटर ऑन करता हूँ मैं, ये देखिए, तो ये सॉरी ये इसके साथ रहेगा। तो जब भी ये फ्लो होगा, ये देखिए इस इस तरीके से इतना बेंड होगा। ये प्रॉन्ग थोड़े और कम होंगे और इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से बेंड हो जाएगा। तो ये आपको डायमंड लगने के बाद में, डायमंड लगने के बाद में ये मैकेनिज्म आपको पता नहीं चलेगा कि ये कौन सी जगह पे सेट हुआ है। ये देखिए, तो यही चीज़ उसके अंदर भी है। तो दोस्तों इस तरीके से ये मैकेनिज्म बन, बनता है जो नेकलेस का है। अब इसके लिए ये फॉल भी इसका परफेक्टली आता है। मतलब जैसे अगर ये ऐसे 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 लगाते जाओगे आप तो इसका फॉल भी इसी तरीके से कंटिन्यू आता जाएगा। मतलब यही पार्ट, यही पार्ट एक जगह पे रिपीट होगा। मतलब अभी जैसे ये जो चीज़ है, यही चीज़ आपको क्या करनी पड़ेगी, आगे इसके अंदर भी होगी, लेकिन ये पार्ट यहाँ पर आएगा। मतलब कौन सा पार्ट, इसका जो ब्लू कलर का पार्ट है, इसका जो ब्लू कलर का पार्ट है वो इसके अंदर भी आएगा, इस तरीके से आएगा, ये आएगा, समझ रहे हो आप। तो इस तरीके से ये रिपीट होता जाएगा, ठीक है।
ओके दोस्तों, ये इसके साथ ये ग्रुप है और ये सब ग्रुप है, एक ग्रुप करके रखना ज़रूरी है, ठीक है। और ये जो पार्ट है इसको मैं इसको इसके साथ में कॉपी करता हूँ, ठीक है। और ये पार्ट जो है मैं इसके साथ में रखता हूँ। ये जो पार्ट है मैं दिखाने के लिए किया था, ठीक है दोस्तों। सो और ये पार्ट पट्टी जो है ये इसके साथ रहेगी, मतलब ये पट्टी इसकी है और ये पट्टी इसकी है, ठीक है। तो आपको दिखा देता हूँ मैं। ओके, ये बच गया, ये ग्रुप ग्रुप, ठीक है। ओके, स्ट्रिपर्स, ठीक है, आप देख सकते हो ये इस तरीके से बनेंगे ये कॉलेट्स। हाँ, अब एक चीज़ और समझाना चाहूँगा इसके अंदर। तो दोस्तों देखिए, समझ लीजिए कि आपके पास में आ, इसके अंदर एक ही साइज़ के डायमंड लग रहे हैं, तो आप इस तरीके से इस तरीके से आप बना सकते हो, ठीक है। मतलब यही एक कॉलेट है, इसको इसी को रिपीट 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 करके कंटिन्यूअसली बना सकते हो। लेकिन अगर आपके पास आ, समझ लीजिए जैसे कि इस इमेज के अंदर दिखाया हुआ है कि ये बड़ा कॉलेट है और धीरे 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 मतलब जर्नी कलेक्शन के जैसा ही है, जर्नी नेकलेस है, तो मतलब बड़ा फिर छोटा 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 इस तरीके से बन रहा है। तो एक जो सेंटर होता है वो हमेशा क्या होगा कि सेंटर को हमेशा मतलब एक मिरर मारोगे आप, मतलब एक लेफ्ट राइट बनाओगे। तो ये जो चीज़ है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको आपको दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। मतलब कैसे, समझ लीजिए ये बड़ा है, मान लीजिए कि ये बड़ा डायमंड है और ये इसके बाद में छोटा डायमंड है और वही हम लोग लेफ्ट राइट लगा रहे हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसी को आप मिरर कर लीजिए, ठीक है। सेंटर कॉलेट की, ओनली सेंटर कॉलेट की बात कर रहा हूं मैं, ओके। तो आप इसको बड़ा कर लीजिए, ये ये पार्ट नहीं होगा इसके अंदर, ठीक है, ये पार्ट नहीं होगा, ओके। और इसका उल्टा होगा, ठीक है, ये, और इस तरीके से ये बनता जाएगा, ठीक है। ये एक ही कॉलेट होगा, जो बड़ा कॉलेट है वो इस दोनों साइड होगा, बाकी सारे कॉलेट इस साइड इस तरीके से ही लगेंगे, इस तरीके से ही लगेंगे, ठीक है, इस तरीके से लगते जाएंगे और दूसरे साइड के कॉलेट मिरर होंगे। तो जब आप इसको कैमिंग के लिए या प्रोडक्शन के लिए भेजोगे तो आपको ये कॉलेट भेजना पड़ेगा, ओके, और फिर आपको ये वाला एक कॉलेट भेजना पड़ेगा इस तरीके से, और ठीक है, मतलब ये दोनों कॉलेट भेजने पड़ेंगे, लेफ्ट और राइट के। इस तरीके से आपका ये कंप्लीट होगा। सो, दोस्तों और केदार, आप आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे कि इसको किस तरीके से बनाना है और क्यों बनाना है और किस क्या इसके रीजंस है ऐसा बनाने के। सो, आप ये समझ गए होंगे। और अगर कुछ भी क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और दोस्तों जो डिलेज हुए थे और जो लेट हुआ था या जो मतलब ब्रेक लिया था मैंने, तो कुछ रीज़न था, कुछ इश्यूज थे, तो वो मैं रिजॉल्व कर रहा हूँ धीरे धीरे और आप लोगों को डेली में कुछ ना कुछ दूंगा। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो मेंबर्स है, काफ़ी सारे मेंबर्स है और उनसे मैं, मैं तहे दिल से माफ़ी मांगना चाहूँगा कि उनको मैं कुछ भी दे नहीं पाया, लेकिन उनके लिए एक स्पेशल ट्रीटमेंट ट्रीट्स है। ये फाइल तो आपको मिलेगी दोस्तों, ठीक है, मेंबर्स को। और आप इसके पैरामीटर्स वगैरह भी चेक कर सकते हो, सारी चीज़ें चेक कर सकते हो और आप अच्छे से इसको बना सकते हो। सो, इसके अंदर हम लोग और भी मैकेनिज्म्स वगैरह देखने वाले हैं और उसके अच्छे से जो पैरामीटर शीट्स वगैरह है वो मेंबर्स के लिए अवेलेबल होगी, उनके लिए डाउनलोड्स के लिए अवेलेबल होगी। तो आप ज़रूर मेंबर्स बने रहना और और भी लोग हैं जो नहीं हैं वो ज्वाइन कर लीजिए। और कुछ भी क्यूरीज है तो आप मुझे टेलीग्राम पे या ईमेल पे पूछ सकते हो, मैं कोशिश कर रहा हूँ। और क्यू एन ए का भी एक सेक्शन रखूँगा जिसके अंदर आपके जो भी आंसर्स देने की कोशिश करूँगा जो वैलिड और जेन्युइन है क्वेश्चंस उनके, जो यूजलेस है मैं उनके नहीं दूंगा। सो दोस्तों प्लीज़ यूजलेस क्वेश्चंस ना पूछे, किसी पे भी भेज दीजिए, टेलीग्राम पे भेज दीजिए, ईमेल कर लीजिए, कमेंट में लिख दीजिए तो ईजी रहेगा। कमेंट में लिखना बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि सब लोगों को पता रहेगा वहाँ पे कि आप क्या पूछ रहे हो, उसका मैं आंसर क्या कर रहा हूँ। So thank you very much guys, इतना प्यार देने के लिए। 5000 सब्सक्राइबर्स आपने क्रॉस करवा दिए मेरे, और ये मेरा नहीं है, आपका चैनल है, आप जो बोलोगे उसी हिसाब से हम लोग काम करेंगे। और आप रिक्वायरमेंट डालिए, आपको क्या चाहिए, किस तरीके से चाहिए, सो मैं वैसे ही वीडियोस बनाते जाऊंगा। और नई ट्रीट्स है आगे। सो दोस्तों डोंट वरी, मैंने ब्रेक लिया था लेकिन मैं रुका नहीं था, मैं आपके लिए ही काम कर रहा था। सो आगे आने वाले वीडियोस में काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें मिलेंगी आपको। सो तब तक के लिए बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।